हमारे यहाँ लोगों में भावनाओं की कमी नहीं है, उसको एक्सप्रेस नहीं कर पाने की कमी है।
हेलो दोस्तों, मैं Dr. Yogendra singh rathore और आज आप लोगों के लिए लाया हूँ इनर वेलनेस ट्राइब का एक और नया एपिसोड। आज बहुत ही यंग और डायनामिक गेस्ट हमारे बीच मौजूद हैं जो कि एक राइटर हैं, इमोशनल इंटेलिजेंस एक्सपर्ट हैं, relationship coach हैं और इंस्टाग्राम पे लाखों लोगों को आज relationship पे और कपल एजुकेशन पे अवेयरनेस दे रहे हैं। So please welcome Vikas Choudhary ji on our show. Thank you so much, Vikas, for coming on the show. Uh, very amazing energy you have. I keep seeing your content. It's really uh, very unique, and especially your tonality and voice is very calming and soothing. So it's really good that you came here.
Thanks a lot sir, thanks a lot. I mean it's a pleasure being is one of the most uh, stylish coach of India.
Thank you. Thank,
<laughs>
thank you. Thank you so much, Vikas. So Vikas, how it started? You are very young already, अभी भी young हो काफ़ी, and uh, छः सात साल पहले से ही तुमने शायद शुरू कर दिया है इस डायरेक्शन में आगे बढ़ना। तो कैसे ये पैशन तुम्हारा अनलॉक हुआ? क्या कोई इवेंट्स ऐसे शेप अप हुए जिन्होंने तुम्हें इस डायरेक्शन में डायरेक्ट किया?
Well, uh, basically जब मैं इंजीनियरिंग में था तो वहाँ से मुझे, जैसा मैंने पहले भी यहाँ वहाँ कहा है कि डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री के साथ काम करता था, तो वहाँ पर पब्लिक स्पीकर्स को देखा। तो पब्लिक स्पीकर्स हमेशा बहुत फैसिनेट करते थे कि उनको जो ट्रीटमेंट मिलता है या लोग उनके लिए जितनी क्यूरियोसिटी दिखाते हैं, तो वो वो एक स्टेटस अलग ही था। अब वो चीज़ हमेशा ट्रिगर करती थी कि यार ऐसा कुछ करना है। पर motivation में नहीं जाना था। मोटिवेशनल स्पीकर्स और वो सब चीज़ों में मुझे ऐसा लगता था कि वो बहुत टेम्परेरी वाली दुनिया है। तो लगता था कि यार कोई एक ऐसा डोमेन पकड़ें जिसमें हम लोगों को सच में एजुकेट करें, उनके लाइफ की क्वालिटी को एलिवेट कर सकें और उनकी ज़िंदगी में सच में कोई इम्पैक्ट क्रिएट कर सकें। तो इंजीनियरिंग निकल गया। एमबीए के सेकंड सेमेस्टर में हमारे कॉलेज में एक इवेंट हुआ था, ट्रेड फेयर। उसमें ऐसा था कि आपको एक प्रोडक्ट बनाना है, उसकी मार्केटिंग करनी है, उस प्रोडक्ट को बेचना है, उससे प्रॉफिट जनरेट करना है, इंटर कॉलेज कॉम्पिटिशन था। तो वो प्रोडक्ट क्या होगा, कैसा होगा, ये सब देखना है। तो वहाँ पर हमने हैंडमेड कार्ड्स बनाए थे। तो उसको हमने ऐसे पिच किया था हर जगह जाकर उसकी जब मार्केटिंग कर रहे थे कि जो सेंटिमेंट्स हैं, यानी कि जो सॉरी बोलना या थैंक यू बोलना या लव यू बोलना या कॉन्ग्रेचुलेशन बोलना, ये सब चीज़ों की इंपॉर्टेंस बहुत डिग्रेड हो गई है।
सोशल मीडिया की वजह से। तो वो जो एक एक चार्म रह गया था कि किसी किसी तरह से विश करना है किसी को या सॉरी कहना है तो उसके लिए तो कुछ एफर्ट्स डालने हैं, वो ख़त्म हो गया। बस हमने टाइप किया सॉरी और भेज दिया, थैंक यू लिखा और भेज दिया। तो हमने उसको इस तरह से रखा कि यार जो सेंटिमेंट्स हैं या लोगों के साथ जो जो चीज़ें हमारा एक बॉन्ड बनाती है उनको इस तरह से डाइल्यूट ना किया जाए, उसको स्पेशली रहने दिया जाए। तो उसके लिए हम लोग आपके लिए कार्ड्स लेके आ रहे हैं, कस्टमाइज कार्ड और ये वो सब कुछ। तो आ, लोग हमारे पास उस समय आए। दूसरा हमने उनको कहा कि हम सर्विसेज भी देंगे आपको, मतलब कार्ड आपके लिए हम डिलीवर करेंगे, आप चाहेंगे तो अनोनिमसली करेंगे, आप चाहेंगे तो किसी को लव यू कहना है तो हम जाके कहेंगे आपके बिहाफ पर, आप कहेंगे तो साइलेंटली, आप कहेंगे तो चिल्ला चोट करके एकदम शोर मचा के पूरे फेयर में उस तरह से करेंगे। तो उस दिन देखा जाए तो मैंने दिन भर में बहुत सारी सेटिंगें कराई लोगों की। <laughs> तो लोग जब आके कह रहे हैं कि विकास सर वो लड़की की स्माइल तो बहुत अच्छी है, उसको मुझे बोलना है, पर मैं उसको बोलूँगा तो शायद उसको लगेगा कि यार ट्राई मार रहा है, है ना। तो मैंने कहा कि यार आप तुम कार्ड पसंद करो, मैं मैं इसका तरीका ढूंढता हूँ। तो वो दिन मुझे समझ में आया कि हमारे यहाँ लोगों में भावनाओं की कमी नहीं है, उसको एक्सप्रेस नहीं कर पाने की कमी है, लोग अपने मन की बात ही नहीं बोल पा रहे हैं। तो मुझे लगा कि यार इन चीज़ों पे थोड़ा काम किया जाना चाहिए। तो वहाँ से मैंने शुरू किया। फिर relationship फंडामेंटल्स पर हमने रिसर्च करना शुरू किया। ऐसे करते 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 यहाँ तक आ गए।
लवली। सो अगर सिंपल भाषा में ये एक्सप्लेन करना हो इमोशनल इंटेलिजेंस आजकल काफ़ी हॉट टॉपिक है और I think Daniel Goleman Nobel Prize भी मिला है इसकी रिसर्च पे। सो, क्या है एक आम इंसान के लिए इमोशनल इंटेलिजेंस और इसकी क्या एप्लीकेशन लगती है रिश्तों में आपको कि how you can apply, you can take emotional intelligence and how you can apply in relationship?
जैसे आ, हमने देखा है कि एक इंसान की ज़िंदगी में चार पिलर्स होते हैं। पहला फिजिकल पिलर होता है। तो एक बच्चे को बचपन से ही हम लोग ये बोलना शुरू करते हैं कि थोड़ा फिटनेस पे ध्यान दो या थोड़ा मस्ती करो, थोड़ा खेलो कूदो। तो हम चाहते हैं कि वो थोड़ा सा मजबूत रहे, स्ट्रांग रहे। तो हम उसको स्पोर्ट्स या फिजिकल एक्टिविटीज़ की तरफ मोल्ड करते हैं। हम चाहते हैं कि वो बड़ा बुद्धिमान भी हो, तो उसके लिए हम लोग उसको K G one, K G two, nursery, ये वो दो तीन साल की उम्र से ही वो सिखाना शुरू करते हैं ताकि इंटेलेक्चुअली वो ग्रो हो जाए। हम उसको स्पिरिचुअल एंगल को ठीक करने के लिए मंदिरों में जब वो जाता है तो यहाँ जय जय करो, ये भगवान है, यहाँ मत्था टोको, यहाँ पे चप्पल पहन के नहीं आते, यहाँ पर चिल्लाते नहीं, यहाँ पर ऐसे बैठते हैं वैसे बैठते हैं, तो हम वो तालीम भी उसको सिखाते हैं। पर हम कभी भी इमोशनली स्ट्रांग कैसे होना है, जो चौथा और सबसे इंपॉर्टेंट पिलर है, जिसके अभाव में बाकी के तीन पिलर खत्म हो जाएंगे, उस पर हम उसको एजुकेट नहीं करते कि उस पर हमने उस पर यूँ छोड़ दिया है कि ये धक्के खाएगा, ये धोखे खाएगा, ये गिरेगा और सीख जाएगा। तो जो सबसे इंपॉर्टेंट पिलर है उस पर हमने एजुकेशन की व्यवस्था नहीं करी, उसको हमने फेलियर्स के थ्रू सीख लेगा ये करके छोड़ दिया। अब होता क्या है कि लोगों के अपने सेंटिमेंट्स कंट्रोल में नहीं है। हमारे इंडिया में अभी भी ऐसा होता है कि लोग कहते हैं कि मैं इमोशनल हूँ, जबकि इमोशनल अगर कोई इंसान है तो वो खुशी को भी उतना ही महसूस करेगा, जॉय और एक्साइटमेंट को भी उतना ही महसूस करेगा और दुख को भी उतना ही महसूस करेगा। वो अपनी खुशियों में खुश भी उतना ही होगा जितने वो अपने दुखों में दुखी रहता है। पर हमारे यहाँ इमोशनल इंसान की डेफिनेशन ये है जो रोता रहता है, जो परेशान रहता है, जो दुखी रहता है और वो ये कहता रहता है मैं बहुत इमोशनल हूँ। बेसिकली वो इमोशनली वीक है। तो इमोशनल होना और इमोशनली वीक होना एक अलग चीज़ है। लोग अपने एंगर को कंट्रोल नहीं कर पा रहे, सेंटिमेंट्स को कंट्रोल नहीं कर पा रहे, इसकी वजह से उनकी personal, professional life, social life सब कुछ डैमेज हो जाती है। तो इमोशनल इंटेलिजेंस इस वजह से भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और इमोशनल इंटेलिजेंस मतलब इमोशनली थोड़ा मैच्योर हो जाना, इमोशनली थोड़ा सा कंट्रोल्ड हो जाना, सिंपल, ये इतना ही है,
राइट, कि अपने अपने भावों को और दूसरे भावों को समझ पाना समझ पाना that is basically emotional intelligence.
समझ पाना, बिल्कुल that is emotional intelligence कि हम हमारे सेंटिमेंट्स को पहचानते हैं और सामने वाला अगर कुछ कह रहा है तो उसके सेंटिमेंट्स को भी हम एड्रेस कर पाए कि ये ऐसा क्यों कर रहा है। ये छोटी सी एक अंडरस्टैंडिंग है।
लवली, बहुत बढ़िया बताया तुमने। और इनफैक्ट एजुकेशन तो दूर की बात है, कई बार तो इवन सप्रेशन भी सिखाया जाता है कि छोटा बच्चा अगर रो रहा है तो उसको कहा जाता है कि क्या लड़की की तरह रो रहा है। तो एक वो सप्रेशन ऑफ इमोशन भी कहीं ना कहीं दिखता है कि ज़्यादा एक्सप्रेस ना करो आप। इवन बचपन में हम देखते हैं कि बच्चा ज़्यादा अगर हंसने लगे तो कई बार पेरेंट्स कहते हैं कि अभी ज़्यादा खुश मत हो वरना रात को रोएगा। तो कई बार ये एटीट्यूड भी बच्चों के अंदर डेवलप होता है जो बड़े होते होते उनके अंदर आता है। अगर हम कुछ फैक्ट्स देखें तो हार्ट अटैक्स मेल को ज़्यादा आते हैं फीमेल के कंपैरिजन में, और सुसाइड्स भी मेल ज़्यादा करते हैं फीमेल के कंपैरिजन में। So do you think emotional intelligence या उसकी कमी होना, इमोशनल सप्रेशन एक रीज़न है जिसकी वजह से ये दिखता है?
दरअसल मुझे लगता है कि हमारे यहाँ पर थोड़ा इंडियन सोसाइटी में ये प्रॉब्लम ज़्यादा है। वो ये कि हम लोग प्यार करना और लाड़ करना में डिफरेंस नहीं कर पाए। मतलब पैम्परिंग एक, जैसे हम बच्चा चॉकलेट के लिए रो रहा है और उसे सर्दी भी लग रही है, तो उसकी मम्मी कह रही है कि इसे चॉकलेट मत देना, और अगर वो फिर भी चॉकलेट के लिए रो रहा है तो प्यार ये होगा कि आप उसे एक चाटा लगाएँ और चुप कर दें, है ना, क्योंकि आप उसकी लॉन्ग टर्म बेनिफिट सोच रहे हैं कि रात में इसको सर्दी की वजह से नींद नहीं आएगी, परेशान होगा, सफ़र करेगा। और पैम्पर कैसा होता है कि यार एक छोटा सा टुकड़ा तो दे ही सकता हूँ यार, बच्चा है, ठीक है, तो ये पैम्परिंग होगी। तो हम कहीं ना कहीं हम भी इमोशनली कंट्रोल नहीं है और कहीं ना कहीं हम उस लाड़ वाली जो एक जो फ्रेम है उससे बाहर नहीं आ पाते और ओवर प्रोटेक्ट भी करने लगते हैं बच्चों को। अब आप देखिए कि ना सिर्फ बच्चों को पर लोग कितने भी बड़े क्यों ना हो जाएं, जैसे कि कई ऐसे लोग हैं जो अपनी वाइफ से आज भी वो काम नहीं करवाना चाहते जिससे वो डरती है और वो उसे प्यार कहते हैं।
यार उसको ना इस चीज़ से डर लगता है, उसके सामने वो मत कहना। यार उसको ना वो चीज़ सहन नहीं होती, उसको प्लीज़ वो मत कहना। मतलब वो उसे प्रोटेक्ट कर रहे हैं। तो उन्हें ऐसा लग रहा है कि मैं इतना अच्छा हस्बैंड हूँ कि मैं उसको प्रोटेक्ट कर रहा हूँ कि उसे किसी भी तरह का कोई जोखिम ना आए, इसलिए मैं उसको वो सिचुएशन क्रिएट ही नहीं होने देना चाहता। और इस वजह से तो वो मैच्योर कभी होंगी ही नहीं। मान लीजिए किसी को अगर किसी चीज़ से फियर है तो आप तो बीइंग अ हस्बैंड आप उसको उस सिचुएशन में लेके जाओ उसका हाथ पकड़ के, उसको वो चीज़ करवाओ एक दो बार और वो फियर ख़त्म करो। पर हम ओवर प्रोटेक्ट करते रहते हैं। बच्चों को, बच्चों के लिए भी हम हमेशा कहते रहते हैं कि यार इसके सामने ऐसा मत बोलना, यार इसके सामने मत करना, डर जाता है। तो हम लोग उनको इमोशनली खुद ही रोक रहे हैं कि कहीं गलती से ग्रो ना हो जाए, इनका डर ख़त्म ना हो जाए। तो ये ये एक कंसर्न है। इनफैक्ट आपने देखा होगा कि किसी के फैमिली में कोई कैजुअलिटी हो गई, कुछ हो गई, तो उस घर का जो सबसे वीक इंसान है उसको जाके उस पूरी घटना को ऐसा रैपअप करके बताते हैं कि एकदम धीरे से उसको घुमा फिरा के यहाँ वहाँ करके बताना, नहीं तो उसको एकदम धक्का ना लग जाए। क्योंकि हमने बचपन से उसको बड़ा ही वैसे ही किया तो धक्का तो लगेगा। तो थोड़ा ओवर प्रोटेक्शन भी है, उस वजह से भी हम लोग थोड़े कमज़ोर या ऐसा पंगु किस्म के लोग बना दे रहे हैं जो इमोशनली स्मार्ट नहीं है, वैसा है।
राइट। सो एक इमोशनल इंटेलिजेंस बहुत इंपॉर्टेंट है रिश्तों में भी, और अगर बचपन में उसको बिल्ड नहीं किया गया तो कई बार वो बड़े होकर के आपके अडल्ट relationship में भी बहुत ज़्यादा अदा करती है, राइट। सो एक किसी भी relationship को अच्छे से चलाने के लिए, स्पेशली अगर यंगस्टर्स में हम देखें कि जो एक relationship की शुरुआत है कि नए बच्चे हैं, एक दूसरे से मिल रहे हैं, राइट, तो उस दौर के अंदर क्या फैक्टर्स इंसान को ध्यान में रखने चाहिए when they are starting a relationship? क्योंकि कई बार होता है कि आप सिर्फ लुक्स के आधार पे रिश्ते बना लेते हैं, एक इन्फेचुएशन के आधार पे रिश्ते बना लेते हैं। तो एक इन्फेचुएशन और एक ट्रू लव, इन दोनों में कैसे बंदा डिफ्रेंशिएट कर सकता है?
आ, अब सर इसमें ना दो पॉइंट्स हैं इस बात के, इसके दो पहलू हैं। एक पहलू है जिसपे आदर्श है, आइडियल सिचुएशन, कि अगर प्यार है, ट्रू लव है, तो वो डेडिकेशन, समर्पण और वो सारी भावनाएं हैं जो कि आमतौर पर हम सिखाते हैं। और इसका दूसरा फेज़ है कि हम 2023 में आ गए हैं, अब सब कुछ कैजुअल चल रहा है, यहाँ पे कोई भी चीज़ सीरियस है ही नहीं। तो जब आप 18, 20, 22 की उम्र में हो और अगर आप अपने पार्टनर को एकदम इनिशियल फेज से सीरियसली ले रहे हो तो आप, आप कभी भी गड्ढे में गिर सकते हो। ये थोड़ा वैसा है। तो <laughs> अगर थोड़ा आइडियलिज्म साइड साइड में रख दिया जाए तो मैं कहूँगा कि किसी भी relationship को शुरू कर रहे हो तो वो relationship का जो स्टार्टिंग का फेज़ होता है, जो 6 से 18 महीने का जो फेज़ होता है, तो वो एक ग्लोरियस फेज़ होता है, यानी कि relationship स्टार्ट हुआ तो सब कुछ हवाओं में है, सब कुछ बड़ा मज़े में है, बड़ा खुशनुमा चल रहा है, चैट करना अच्छा लग रहा है, मिलना अच्छा लग रहा है, बातें करना अच्छा लग रहा है, पढ़ाई लिखाई सब एक तरफ रख दी है, मम्मी पापा सबसे छुपा भी लिया, किसी को बता भी नहीं रहे हैं, क्योंकि वो वो, वो एक ऐसा पड़ाव है उम्र का कि वहाँ बस कोई नहीं चाहेगा कि आप इतने ज़्यादा उसमें रम जाएं, है ना। पर छः से अठारह महीने के बीच में वो जो चार्म है ना वो डाइल्यूट होता है, वो अटेंशन मिलना कम होती है और वो relationship जो है वो थोड़ा सा सैचुरेट होता है। उस दौरान थोड़ी रियलिटी सामने वाले की सामने आती है। कई बार वो रियलिटी उतनी अच्छी नहीं होती जितनी स्टार्टिंग में सब चीज़ें अच्छी अच्छी लग रही थी, तो वहाँ पर ब्रेकअप्स के चांसेस ज़्यादा है। तो, तो, तो मैं जैसा मैंने कहा कि अगर थोड़े आइडियल चीज़ों को साइड में रख दिया जाए तो I would recommend कि किसी भी relationship में अगर आपने साल डेढ़ साल नहीं बिताया तो उसको पहले तो सीरियसली लेना ही नहीं है।
अच्छा, गुड।
अगर आपने डेढ़ साल उस relationship में स्पेंड कर लिया और उस आज भी आपको सामने वाला है उतना ही अच्छा लग रहा है, उसके साथ आपका बॉन्ड उतना ही अच्छा है या आपकी फ्रिक्वेंसी बहुत अच्छी बन रही है, आप लोग एक दूसरे की इज्जत भी कर रहे हैं, आपको एक दूसरे के लिए प्यार भी है, फिक्र भी है, सब कुछ है, तो फिर वो आपके लिए बहुत प्रेशियस चीज़ है जो आज के ज़माने में मिलना मुश्किल है।
<laughs>
फिर उसको खूब संभाल के रखिए, फिर वहाँ पर एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग बिल्ड करिए, वहाँ पर थोड़े से इंटेलिजेंटली बिहेव करिए, वहाँ पर फिर नॉनसेंस चीज़ें ना हो जाए या फिर वहाँ पर हम लोग इमेच्योर हरकतें ना कर दें, क्योंकि वो रिलेशन इस टाइप के बन पाते नहीं है। अगर आपका डेढ़ दो साल निकल गया और अभी भी वही पार्टनर है तो फिर दैट्स अ प्योर गोल्ड। <laughs> तो उसको सारी समझदारी के साथ नर्चर करना चाहिए।
राइट, सो ये जो हनीमून फेज कहते हैं हम किसी भी relationship का, राइट, कि वेयर कहते हैं ना falling in love, like it doesn't require any effort to fall, you just gravity is taking you there, right?
<laughs> हाँ,
So many times your oxytocin levels are high for the partner and your inner chemistry is actually conducting the relationship, right? So, but as you rightly said that after 6 months, 18 months, now the chemistry is settled, right? Now there is an effort required, maturity, the emotional intelligence that you said, the coping mechanisms to handle the conflicts. Now all these things will come into picture. Only chemistry is not going to take care of it, right?
Yes. और एक, एक और एंगल जो बहुत ज़्यादा मैटर कर जाता है वो ये कि अगर आज भी आप वापस से पूरा सोशल मीडिया हटा लें समाज में से, लोगों के पास एक्सेस ख़त्म हो जाए दूसरे लोगों का, यानी कि मैं यहाँ बैठा बैठा दुनिया की किसी भी लड़की को मैसेज कर सकता हूँ, ये मुझसे छीन लो आप, तो मुझे जिससे प्यार है वहाँ मेरा समर्पण, डेडिकेशन सब वापस बढ़ जाएगा, वो वापस सच्चा प्यार हो जाएगा और वो ज़्यादा चलेगा और वो breakup के चांसेस अपने आप ड्रास्टिकली कम हो जाएंगे।
Right. So true.
वैसा है तो ज़्यादा एक्सपोजर होना, ज़्यादा ऑप्शंस की अवेलेबिलिटी होना, ये प्रॉब्लम दे रहा है। लोगों के सेंटिमेंट्स डाइल्यूट नहीं हुए हैं, पर अब क्योंकि वही है ना कि जिस अध्यात्म वाला जो एंगल है, जो स्पिरिचुअलिटी वाला एंगल है, कि जहाँ प्रलोभित तो होंगे, आपकी गर्लफ्रेंड है बट उससे ज़्यादा हॉट शॉट लड़की अगर दिख गई है तो प्रलोभन तो आएगा, वो तो ह्यूमन नेचर है।
<laughs> Right.
अब उसको संभाल, या तो वो लड़की दिखे ही ना तो हम यही बने रहेंगे, या फिर हमको उस प्रलोभन को हैंडल करने की जो काबिलियत है वो सिखा दी जाए, ठीक है, तो वो होता है अध्यात्म, वो स्पिरिचुअलिटी होता है, या फिर वो एक हद तक इमोशनल इंटेलिजेंस भी होता है जो आपको थोड़ा सा कंट्रोल रखता है। तो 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 भी आपको एक ही बंदी से प्यार रहेगा और आप उसको ज़्यादा लंबा लेके जाएंगे। तो एजुकेशन होना या एक एक तालीम होने की ज़्यादा ज़रूरत है अब, क्योंकि हमने व्यवस्थाएं बिगाड़ी हैं, हमने ज़्यादा प्रलोभनों को सामने ला के रख ही दिया है, तो अब हमको ज़्यादा स्ट्रॉन्ग या ज़्यादा स्ट्रेंथ लेके आनी पड़ेगी कि हम यहाँ वहाँ ना हो, तो उसके लिए हमको ज़्यादा एजुकेटेड होना पड़ेगा। <laughs>
राइट, आई थिंक तो so truly said, because too many options, इतने सारे ऑप्शंस, इतना सारा डिस्ट्रैक्शन, कहीं ना कहीं जो डिस्ट्रैक्शन है वो डिवोशन को नलीफाई करता है, वीक करता है। So it is so true that so many distraction is there and there are impulses. भले ही हमने अपने एनिमल के ऊपर मानवीय लेयर्स लगा ली हैं, बहुत सारी लेयर्स, समाज की लेयर, मोरालिटी, एथिक्स की लेयर लगाई हैं, बट स्टिल अगर आप ये लेयर मानव द्वारा निर्मित है, नेचुरल लेयर्स नहीं है ये, they they are the product of the society. जब हम सिविलाइज रहने लगे तो ये मानव द्वारा बनाई गई परतें हैं, लेकिन जो अंदर इनेट नेचर है हमारा, एनिमल नेचर है, राइट, तो उसमें जो इम्पल्स है कि जो लस्ट का इम्पल्स या सेक्स का इम्पल्स, अट्रैक्शन का इम्पल्स, पाने का इम्पल्स, डिज़ायर्स, ये कई बार अगर आपकी ये परतें स्ट्रॉन्ग नहीं है, जो इमोशनल इंटेलिजेंस जैसा आपने कहा, या राइट वे से एजुकेट करना कि आप अपने आप को कितना समझते हैं, अपनी इंस्टिंक्ट्स और इम्पल्सेस को, जो कि जब इम्पल्स बाहर आ रही है उसको अपन कैसा कंट्रोल कर रहे हैं, and that becomes extremely important in today world, because इस वर्ल्ड को तो आप चेंज नहीं कर सकते आप, आप खुद ही को बदलना पड़ेगा आपको। So I think the role of emotional intelligence और ज़्यादा ग्रो हो जाता है।
बहुत ज़्यादा। इनफैक्ट पिछले कुछ महीनों में हमने देखा है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है वो रैपिडली टेक ओवर कर रहा है। अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का बढ़ना, being a emotional intelligence expert मैं ये चीज़ देख पा रहा हूँ कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बढ़ रहा है तो समाज में आइसोलेशन बढ़ जाएगा, लोग एक दूसरे से कम बात कर रहे होंगे, गैजेट्स के साथ ज़्यादा टाइम बिता रहे होंगे। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बढ़ने से एक व्यक्ति का एक एक इंडिविजुअलिटी कम हो जाएगी, उसका एक पर्सनल ग्रूमिंग जो है वो कम हो जाएगी, सुसाइड के केसेस बढ़ जाएंगे, डिप्रेशन एंग्जाइटी के केसेस बढ़ जाएंगे, रिलेशनशिप्स ब्रेकअप्स ये मामले बढ़ ही रहे हैं, इसमें क्राइसिस आ ही रहा है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अगर बढ़ रहा है तो सोशल आइसोलेशन भी बढ़ रहा है। और आप इमोशनली इंटेलिजेंट कब बनते हो? जब आप सोशलाइज होते हो, जब आप लोगों के बीच में होते हो, जब आपके साथ अच्छा भी होता है, बुरा भी होता है, कमिटमेंट्स भी होते हैं, वो टूटते भी हैं, तो वहाँ से अनुभवों से आप सीखते हो। अब मशीन तो कुछ गलत आपके साथ कर ही नहीं रही है, लोग ही तो गलत करते हैं।
दो वन में रिलेशन है, राइट।
<laughs> तो लोगों के साथ आपका रहना कम हो जाएगा तो आपकी इमोशनल इंटेलिजेंस और कम हो जानी है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जितना बढ़ेगा, इमोशनल इंटेलिजेंस लोगों को और गिरना है, और इस वजह से सुसाइड वाले केसेस हो गए या फिर आइसोलेशन वाले या डिप्रेशन एंग्जाइटी के केसेस बढ़ने हैं।
ये होगा। तो अब इस पॉइंट ऑफ टाइम पर इमोशनल इंटेलिजेंस को और ज़्यादा सीरियसली लेने की ज़रूरत है कि ठीक है, अगर हम एआई की तरफ रैपिडली बढ़ रहे हैं तो हम कहीं खुद को ना खो दें, तो खुद को भी हम बनाए रखें सही से, या खुद की ग्रूमिंग का भी बराबर ख्याल रहे, तो उसके लिए ईआई जो है emotional intelligence, that is going to be very important.
Lovely. One more thing जो कई बार मैं सोचता हूँ कि जैसे पहले अगर रिश्ते बनते थे, राइट, तो उन रिश्तों के बनने का एक प्रोसेस था। So what do you think कि ये जो इतना ईजीली एक रिश्ते की बनावट में जो प्रोसेस है वो सब कंप्लीट हो गया है, इसलिए कहते हैं ना कि love at first sight and divorce at first fight, तो ये चीज़ें जो है, so what is your take on this?
जैसा मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया कि एक्सपोजर बढ़ना इस वजह का इसका कारण है कि हम लोग एक जगह नहीं दिख पा रहे, तो इसलिए वो जो स्ट्रेंथ है रिलेशनशिप्स की वो बड़ी ज़्यादा डाइल्यूट हो गई है। नहीं, जैसा मैंने कहा कि सारी चीज़ें पता ही सोशल मीडिया और सारा जो एक्सेस है लोगों के पास, तो वो जाना जा तो वो जा है नहीं खुश ना सीख।
So true.
तो वो एक एक इंसान ही है जो इतना समर्पित हो जाता है कि वो दुनिया में किसी को देखना ही नहीं चाहता आपके आपके अलावा, और एक इंसान ही है जो जाके चार अफेयर कर लेता है। तो जिसने खुद को ज़्यादा अच्छा संभाल लिया वो उसी जगह पे खुश है और सारी चीज़ें ठीक कर लेगा। जो थोड़ा सा बह गया <laughs> बहाव के हिसाब से, वो सोसाइटी की व्यवस्था को ख़राब करेगा, और वो हो रहा है। और वो बहने की पॉसिबिलिटीज़ हम लोगों ने बहुत ज़्यादा बढ़ा दी है।
Right, more triggers are there now.
तो हाँ, जैसे आज से 20-30 साल पहले जब हमारे पास एक्सेस नहीं हुआ करता था लोगों का, तब हम स्पिरिचुअल ज़्यादा थे, ज़्यादा मंदिर जाना, पूजा पाठ करना, ध्यान करना और ये सारी चीज़ें ज़्यादा करते थे। तो जब प्रलोभन कम थे तब हम स्पिरिचुअली एकदम ओके थे, और आज जब प्रलोभन बढ़ गए हैं तो वो अध्यात्म की ज़रूरत अभी ज़्यादा है, ताकि अब आप ना बह जाएं यहाँ वहाँ, तो वो कम हो गया है। तो हम चाहे कितने ही समझदार हो जाएं या सोसाइटी को हम कितना ही कह दें कि कितनी भी टेक्नोलॉजी है, कितनी मॉडर्न हो गई है, पर कुछ बेसिक्स जो है ना वहाँ पर हम हमने बिल्कुल ख्याल ही नहीं रखा है। कुछ बेसिक्स में हम बुरी तरह हार रहे हैं। और कहीं ना कहीं इसके लिए ये भी रिस्पॉन्सिबल है कि हम खुद को हल्का समझ के जो वेस्टर्न कल्चर है वो जो सारी चीज़ें हैं उसको थोड़ा सा ज़्यादा तवज्जो देते हैं, तो हम हम ड्रास्टिकली उनके जैसे बन जाना चाहते हैं। पर हम ये भी नहीं देख रहे कि जो हमारे कोर वैल्यूज़ थे उनकी ज़्यादा ज़रूरत है इस पॉइंट ऑफ टाइम पर। तो ये ये एक प्रॉब्लम है और ये ये ज़्यादा ही होगा, ये दिन ब दिन बढ़ेगा। इसलिए हम कहते हैं कि relationship में क्राइसिस आने वाला है, प्रॉब्लम्स होने वाले हैं। एक सर फेज़ वो था जहाँ पर इंसान को शादी होती थी, अब चल रही है या नहीं, नहीं चल रही है, अच्छा है या बुरा है, बट इधर ही रहना है, वो फेज़ वन था। फिर फेज़ टू आया। फेज़ टू था कि जहाँ पर इंसान को ये पता है कि मेरी इसके साथ बन नहीं रही है या मेरे इसके साथ झगड़े हैं या बिल्कुल चल ही नहीं पा रहा है, तो मैं डिवोर्स ले सकता हूँ। अब एक फेज़ थ्री में हम लोग एंटर कर रहे हैं। तो फेज़ थ्री ये है कि हमारे बीच में प्रॉब्लम कुछ भी नहीं है, बस मुझे वो ज़्यादा पसंद है इसलिए डिवोर्स कर रहे हैं।
अब ये होना शुरू हो जाएगा और ये बहुत बड़े स्केल पे जाएगा। और ये एक व्यक्ति की ज़िंदगी में दो दो तीन तीन चार चार बार भी हो सकता है, इसका क्योंकि कोई लिमिट नहीं है।
यस, क्योंकि कई बार जैसे अभी इंडिया में लगभग पाँच से सात परसेंट डाइवोर्स रेट है जो कि बढ़ रही है, अमेरिका में पचपन साठ परसेंट टाइप पे रहती है। तो मेरे एक हमेशा एक ऑब्जर्वेशन रहता है कि जब भी आप किसी कल्चर का म्यूज़िक इंपोर्ट कर रहे हो, वहाँ का फैशन इंपोर्ट कर रहे हो, वहाँ का खाना इंपोर्ट कर रहे हो, तो ये बात पक्की है कि आप वहाँ की प्रॉब्लम्स भी इंपोर्ट कर रहे हो, ठीक है, they will also be imported. तो कहीं ना कहीं ये जो बढ़ती हुई डाइवोर्स रेट है वो भी एक फैक्टर है। बट यहाँ पे एक और चीज़ जो इम्पोर्टेंस रखती है वो ये रखती है कि कि कई बार ये भी एक सोचने का पॉइंट ऑफ व्यू रहता है कि आप अगर कॉम्प्रोमाइज़ ही कर रहे हो रिश्ते में और कॉन्स्टेंटली टॉक्सिसिटी में ही हो रिश्ते के अंदर, तो कई बार दो टॉक्सिक लोग एक दूसरे की ज़िंदगी बर्बाद करें साथ में रह करके, इससे तो बेटर है कि अलग हो जाएं और अलग होकर के खुश रह सकें। तो what is your take on that?
Obviously अब ये ये थॉट हम सिर्फ इसलिए हमारे जहन में आ रहा है क्योंकि हमें पता है कि दूसरे ऑप्शंस इन लोगों को मिल जाएंगे, तो फिर ये क्यों दुखी है। <laughs> अभी आज से अगर हम बीस तीस साल दो डिकेड पहले जाएंगे तो हमको पता था कि इसकी दूसरी शादी हो ही नहीं पाएगी। अगर कोई थर्टी फाइव थर्टी एट की एज में है और अगर उसका डिवोर्स हो गया तो हम जानते थे एक समाज के तौर पे कि इसका अब कुछ नहीं हो सकता, इसे ज़िंदगी भर अकेले रहना। तो तब ये रिकमेंडेड नहीं था कि आप अलग हो जाओ, कि जैसा भी ये चला लो। अभी ऑप्शन है तो हम लोग रिकमेंड कर रहे हैं। तो धीरे धीरे ये जो ये जो आज़ादी है, ये जो सर्कल ये और बढ़ना है। तो फिर एक टाइम पर ऐसा होगा कि एक छोटी सी प्रॉब्लम जो सामने वाले में है उसके लिए भी उसके साथ वाले लोग कह देंगे कि तू उसको झेल ही क्यों रहा है, तो ज़रूरत क्या है, उससे अच्छे लोग हैं। <laughs> तो ये चीज़ बढ़ेगी, बट इससे हम पहुँचेंगे कहीं नहीं, इससे हम पहुँचेंगे कहीं नहीं। ये
So what is the role of like why human beings form relationship? Let's go back to the fundamentals then, that why we form relationship, because uh, if you look at other species, इतना complex dynamics नहीं है relationship का, right? कि कई बार तो male female भी just they come together to exchange sperms, right? That's it. जैसे dogs में होता है कि father is not responsible at all, and there are so many species जिनमें कोई कॉम्प्लेक्स डायनामिक्स नहीं है। एलिफेंट्स में थोड़ी कॉम्प्लेक्स रहती है, कुछ कुछ मैमल्स में रहती है, बट जितना कॉम्प्लेक्स डायनामिक्स relationship का ह्यूमन बींग्स के अंदर है वो कॉम्प्लेक्सिटी कहीं भी नहीं देखी देखने को मिलती है। So why human beings need relationships? Are we incomplete when we are alone, or why we seek relationships?
ह्यूमन के साथ एक एंगल तो हमेशा से ही है कि उसे कंटिन्यूस फेलोशिप, कंटिन्यूस सपोर्ट और कंटिन्यूस सिंपैथी चाहिए होती है। ये है। अब इसके लिए ये तीन चीज़ें जो है उसको कहाँ से मिलती है? ये से मिलती है उसका जो एक सर्कल ऑफ कॉन्फिडेंट होता है, ऐसे लोगों का सर्कल जो उसके विश्वसनीय है, जिनके सामने वो अपनी अच्छी और बुरी सारी बातें बता सके। और ऐसे मान लीजिए कि मान लीजिए मैं हूँ और मेरे तीन चार ऐसे लोग हैं, एक भैया है, एक दो फ्रेंड्स हैं, एक गर्लफ्रेंड है, कि हाँ ये तीन लोग ऐसे हैं जिनसे मैं ज़िंदगी के सारे सुख दुख शेयर कर सकता हूँ। तो ये तीन लोग हैं मेरी सोशल कैपिटल। ये बिल्कुल वैसा ही है कि मेरे अकाउंट में आज पचास साठ लाख पड़ा हुआ, एक दो करोड़ पड़ा है, तो वो मेरी फाइनेंशियल कैपिटल है जो कर कुछ नहीं रही अकाउंट में, सिर्फ एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी मुझे महसूस करा रही है कि यार कहीं कुछ इमरजेंसी आ गई तो अपने पास बैकअप है। वैसे ही वो जो लोग हैं वो कर कुछ नहीं रहे हैं, मैं अकेला कंप्लीट हूँ, तो एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी है कि अगर कल को कुछ हो गया, मैं हॉस्पिटलाइज हो गया, बीमार हो गया, मेरे साथ कोई परेशानी हो गई, कोई सेटबैक हो गया, तो ये लोग हैं मुझे संभालने के लिए। या अगर कल को मुझे कोई सेलिब्रेशन करना है तो ये लोग आ जाएंगे मेरे साथ शामिल होने को। तो वो एक सोशल कैपिटल इंसान बिल्ड करता है। अब क्या हो रहा है कि लोग पहले जॉइंट फैमिलीज हुआ करती थी, पहले विलेजेस में ज़्यादा लोग हुआ करते थे, एजुकेशन कम था, लोग रोज़ शाम को इकट्ठा हो जाया करते थे, तो पहले सोशल कैपिटल ज़्यादा होता था। एक इंसान बीमार होता था तो पचास लोग मिलने आ जाते थे। अब लोग आइसोलेट हो गए हैं। अब एक व्यक्ति जा रहा है अपनी वाइफ को लेके पुणे में, हैदराबाद में जाके शिफ्ट हो गया, दोनों वहाँ रह रहे हैं, दोनों जॉब कर रहे हैं। अड़ोसी पड़ोसी से बात करने का कल्चर मेट्रोज में होता नहीं है, किसी तरह का सोशल सर्कल भी कुछ होता नहीं है, सोशली बहुत आइसोलेटेड है। तो सिर्फ एक ही इंसान सोशल कैपिटल है। अब अच्छा भी है तो ये, बुरा भी है तो ये। अगर किसी ने गर्लफ्रेंड बना ली है तो वो सोशल कैपिटल है, मतलब पेरेंट्स को छोड़ दूंगा बट इसको नहीं छोड़ पाऊंगा, क्योंकि अगर एक ही इंसान जिसमें आपने इन्वेस्ट किया है वो इंसान अगर चला गया तो आप एक झटके में ही रोड पर आ जाएंगे, बैंकरप्ट हो जाएंगे एक तरह से, कि आपका पूरा सोशल कैपिटल जीरो हो गया। फिर से आपको एक नया इंसान ढूंढना है, उसके साथ आपको वो सारी चीज़ें बिल्ड करनी है, तो वैसा होता है। इसलिए इंसान कई बार पेरेंट्स के भी अगेंस्ट चले जाता है रिलेशनशिप्स के मामलों में। अब ऐसे में एक व्यक्ति का जब breakup होता है तो वो रोने लगता है, वो ड्रग्स लेने लगता है, या उसके साथ प्रॉब्लम्स है दुनिया भर की, वो डिप्रेसिव टेंडेंसीज आ रही है, क्योंकि वो ये महसूस कर रहा है कि मैं सोशली बैंकरप्ट हो चुका हूँ और उसे तुरंत चाहिए कि कोई ना कोई नई लड़की मिल जाए या कोई बंदा मिल जाए और उसके साथ में वापस से बातचीत शुरू हो जाए और वहाँ मेरी सोशल कैपिटल वापस से अगले ही दिन से बिल्ड होना शुरू हो जाए।
कई बार वो रिश्तों में गलती भी करता है, जब ये रिबाउंड में जब किसी को ढूंढता है।
सारी चीज़ें, हाँ। तो जैसा आपने कहा कि उसको relationship की ज़रूरत क्यों है, दरअसल उसको वो सोशल कैपिटल की ज़रूरत है। वो एक अलग एंगल है कि उस उसकी फिजिकल नीड्स है और वो सारी चीज़ें हैं। कई लोगों की सोशल कैपिटल उनके दो दोस्त हैं और वो उसमें भी खुश हैं, उन्हें ऐसा लगता नहीं कि मुझे किसी की ज़रूरत है। तो सोशल कैपिटल इंपॉर्टेंट है।
और सोशल कैपिटल के की जब बात होती है तो मेरी रिकमेंडेशन ये होती है कि जैसे जैसे हम ज़्यादा आइसोलेट हो रहे हैं, you have to make sure कि सिर्फ एक इंसान आपकी सोशल कैपिटल ना हो कभी भी। इसलिए आपका अपने पेरेंट्स के साथ भी कनेक्ट अच्छा होना चाहिए, आपके सोशल सर्कल में दो तीन लोग उनके साथ, आपके दो चार दोस्तों के साथ, तो कम से कम आठ दस ऐसे लोग होने चाहिए जो आपकी सोशल कैपिटल है। उस केस में कभी भी आप बैंकरप्ट नहीं होते। <laughs> तो कभी भी एक बहुत बड़ा सेटबैक लाइफ में इस पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं आएगा कि इसने किसी को छोड़ दिया या इसका breakup हो गया या अकेला हो गया।
राइट,
आपके पास लोग होते हैं, तो उस चीज़ से कोप अप करने की आपकी जो जो पॉसिबिलिटी है वो ज़्यादा अच्छी होती है। तो social capital is something that make us to go and form relationships.
Lovely, बहुत ब्यूटीफुली एक्सप्लेन किया यार, बहुत बढ़िया।